Hello friends, welcome to our channel Intensive Study. In the topic of decimal यानी दशमलव के टॉपिक में आज हमारा क्वेश्चन है express as rupees using decimals by complete method. इसका Part - 1 भी मैंने बनाया हुआ है जिसे आप ज़रूर देखें। ये इसका Part - 2 है। देखिए यहाँ पे हमें मिला है थ्री RUPEES थर्टी पैसे, हमें इसे RUPEES में चेंज करना है। तो देखिए ये थ्री RUPEES तो ऑलरेडी RUPEES है, इसे चेंज करने की तो कोई ज़रूरत नहीं है। हमें चेंज करना है इस थर्टी पैसे को और फिर इन दोनों को ऐड कर लेना है। तो देखिए इसे ऐड करते हैं। सबसे पहले हम वन पैसे में कितने RUPEES होते हैं ये लिखेंगे, क्योंकि हमें इस पैसे को RUPEES में चेंज करना है। तो सबसे पहले हम वन पैसे का लिखेंगे। सो वन पैसे is equal to one upon hundred rupees. जब हम इसे डेसिमल में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे दो ज़ीरो हैं तो पॉइंट के बाद दो डिजिट्स होनी चाहिए, एक तो होगा ज़ीरो और एक होगा ये न्यूमरेटर यानी वन, और आगे लिख देंगे ज़ीरो। सो वन पैसे में zero point zero one rupees होते हैं। अब हम इस थ्री RUPEES और थर्टी पैसे को चेंज करेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, इस थ्री RUPEES को चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम इस थर्टी पैसे को RUPEES में चेंज करेंगे। तो थर्टी पैसे के लिए मैं यहाँ पर थर्टी को वन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूँगी, ये हो जाएगा RUPEES थर्टी अपॉन हंड्रेड। अब इसे हम डेसिमल में चेंज करेंगे, ये हो जाएगा RUPEES, देखिए यहाँ पे दो ज़ीरो हैं तो यानी पॉइंट के बाद आपकी दो डिजिट्स बचनी चाहिए। वो दो डिजिट्स क्या होंगी, वो होगा थर्टी, आपका न्यूमरेटर थ्री ज़ीरो थर्टी, और आगे लिख देंगे ज़ीरो। तो अब हमने इस थर्टी पैसे को RUPEES में चेंज कर लिया है, ये हो गया है RUPEES zero point three zero. अब हम इसे थर्टी नहीं पढ़ेंगे, अब हम इसे पढ़ेंगे RUPEES ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो। लेकिन ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है। फाइनल आंसर कैसे आएगा, जब हम इस थ्री RUPEES को भी इस ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो में ऐड कर लेंगे। तो चलिए इसे ऐड करते हैं। देखिए मैं इसे ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको ऐड करके बता रही हूँ, यहाँ पर नीचे स्पेस नहीं है। ये RUPEES ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो को लिखेंगे यहाँ, जो हमने अभी अभी चेंज किया, और अब हमारे पास बचता है ये थ्री RUPEES. देखिए ये जो थ्री RUPEES है ये पॉइंट के पहले का थ्री है, ये पॉइंट के बाद का थ्री नहीं है, तो इसे यहाँ पर रखेंगे और अब हम इसे ऐड कर लेंगे। तो देखिए ये ज़ीरो थ्री पॉइंट ज़ीरो और थ्री कितना हो जाएगा प्लस करने पे थ्री। सो फाइनल आंसर है RUPEES थ्री पॉइंट थ्री ज़ीरो। अब हमें चेंज करना है फिफ्टी RUPEES नाइन्टी पैसे को RUPEES में। ये फिफ्टी RUPEES तो ऑलरेडी RUPEES है, इसे तो चेंज नहीं करना। चेंज क्या करना है, नाइन्टी पैसे। तो सबसे पहले वन पैसे का लिखेंगे, वन पैसे Is equal to rupees one upon hundred is equal to rupees zero point zero one. अब इस नाइन्टी पैसे को चेंज करेंगे। नाइन्टी पैसे को चेंज करने के लिए मैं इसे वन अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगी। तो नाइन्टी वन सा क्या होता है, नाइन्टी। तो यहाँ पर लिखेंगे ninety rupees ninety upon hundred. अब इसे डेसिमल में चेंज कर लेते हैं। देखिए ये नीचे दो ज़ीरो हैं हंड्रेड में, तो आपके पॉइंट के बाद दो डिजिट्स बचनी चाहिए। वो दो डिजिट्स क्या होंगी, वो होगा नाइन्टी, नाइन ज़ीरो नाइन्टी, और अब यहाँ पर आगे लिख देंगे ज़ीरो। तो ये हो गया है rupees zero point nine zero. अब इसे नाइन्टी नहीं पढ़ेंगे, अब इसे पढ़ेंगे rupees zero point nine zero. तो ये तो नाइन्टी पैसे यहाँ पर चेंज हो गए हैं। अब हमें कुछ भी चेंज नहीं करना, अब हमें इस फिफ्टी रुपीज़ और इस नाइन्टी पैसे को ऐड कर देना है। देखिए इसे आगे सॉल्व करके बता रही हूँ। अब इस फिफ्टी को मैं लिख लूंगी, ये रहा फिफ्टी और ये ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। तो देखिए ज़ीरो को आप यहाँ लिखेंगे, क्योंकि ये जो फिफ्टी है ये फिफ्टी पॉइंट के बाद नहीं, पॉइंट के पहले है, ये ऑलरेडी रुपीज़ में है। और अब आप लिखेंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन ज़ीरो। ये लिखने का तरीका है, इसे ज़रूर ध्यान से लिखना है। जब इसे आप ऐड करेंगे zero nine point zero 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 और फाइव, तो ये क्या है, fifty point nine zero. So our final answer is fifty point nine zero. I hope मैंने आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया है। If you like this video, please hit the like button, share this video, do subscribe our channel and also press the bell icon. Thank you very much.